स्वागत है आप सभी का Omega Study चैनल पर। और हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति 2020, जो कि 17 फरवरी 2020 से लेने वाली है एग्जाम। और यहाँ पर देखेंगे न्यू पैटर्न पर आधारित 60% objective, जिसमें उसमें वहाँ आप लोगों को पूरे 50% करके आना है। कहने का ये मतलब है कि अगर सोशल साइंस में पूरे 48% रहेंगे तो उसमें आपको 40 ही बनाना है, ठीक है। और यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग कि ये 27वां दिन है इस वीडियो का, तो जिन्होंने भी पीछे अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाएं और चेक करें और अपनी तैयारी को सुनिश्चित करें। और जो लोग भी नए हैं चैनल पे प्लीज़ subscribe करें, चैनल को share करें, अच्छा लगे तब लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर पहला यहाँ पर बोला है, यंग इटली के संस्थापक कौन था? A Cavour, B Garibaldi, C Mazzini या फिर डी मुसोलिनी। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का option C Mazzini. Next question यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड पूछा आप लोगों से है, जर्मनी राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? ऑप्शन ए लुई अठारहवां, बी नेपोलियन बोनापार्ट, सी नेपोलियन तृतीय या फिर डी बिस्मार्क। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option number B Napoleon Bonaparte. Next question यहाँ पे थ्री, 1917 ईस्वी की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? Option A Stalin, B Lenin, C Trotsky या फिर डी खुश्चेव। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option B Lenin. Next question यहाँ पे चार नंबर, लाल सेना का गठन किसने किया था? Option A Karl Marx, B Stalin, C Trotsky या फिर डी केरेंस्की। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, ट्रॉट्स्की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे फाइव नंबर पूछा आप लोगों से है, हिंद चीन में कौन कौन से देश आते हैं? ऑप्शन ए चीन, वियतनाम, लाओस, बी हिंद चीन, वियतनाम, लाओस, सी कंबोडिया, वियतनाम, लाओस या फिर डी कंबोडिया, वियतनाम, थाईलैंड। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी कंबोडिया, वियतनाम और लाओस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सिक्स नंबर, हनोई समझौता कब हुआ था? ऑप्शन ए 7 मार्च 1946 को, बी 6 मार्च 1947 को, सी 6 मार्च 1946 को या फिर डी 6 मार्च 1948 को। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी 6 मार्च 1946 को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सात नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? Option A A O Hume, B Lytton, C Ripon या फिर डी गोलवलकर। बिल्कुल सही आंसर सभी का option A A O Hume. Next question, question number आठ पूछा यहाँ पर है आप लोगों से, नमक कानून भंग करने के लिए गांधी जी ने किस स्थान को चुना? Option A Dandi, B Bharuch, C Amravati या फिर डी साबरमती। सभी का आंसर सही यहाँ पे ऑप्शन ए दांडी। याद होगा कब पहुंचे बताइएगा। बिल्कुल सही, 5 मार्च को ही पहुंच गए थे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ है, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई? ऑप्शन ए इंग्लैंड में, बी जर्मनी में, सी फ्रांस में या फिर डी अमेरिका में। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन ए इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 10 पूछा आप लोगों से है, लंदन में भूमिगत रेल किस वर्ष आरंभ हुई? ऑप्शन ए 1763 में, बी 1863 में, सी 1787 में या फिर डी 1887 में। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी 1863 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए 1914, बी 1922, सी 1929 या फिर डी 1927। बहुत का आंसर सही, सभी का आंसर सही आ रहा है यहाँ पर ऑप्शन सी 1929। ठीक है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 12 यहाँ पर पूछा आप लोगों से है, अमृत बाजार पत्रिका का प्रकाशन किसने आरंभ किया? Option A Bal Gangadhar Tilak, B Gangadhar Bhattacharya, C Motilal Ghosh या फिर डी राजा राम मोहन राय। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी मोतीलाल घोष। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 और पूछा यहाँ पर है आप लोगों से, जाति के आधार पर सामाजिक विभाजन किस देश की सामाजिक व्यवस्था का अनूठा उदाहरण है? जाति के आधार पर सामाजिक विभाजन किस देश की सामाजिक व्यवस्था का अनूठा उदाहरण है? ऑप्शन ए संयुक्त राज्य America, B Great Britain, C चीन या फिर डी भारत। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे सी चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 14, रंगभेद की नीति के विरुद्ध आवाज उठाने वाला व्यक्ति कौन था? Option A Martin Luther King, B Abraham Lincoln, C George Washington या फिर डी लुई सोलहवां। बिल्कुल सही आंसर सभी का option A Martin Luther King. Next question यहाँ पे 15, बिहार में कितनी आबादी पर पंचायत समिति का एक सदस्य चुना जाता है? ऑप्शन ए 500, बी 700, सी 5000 या फिर डी 7500। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी 5000 पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 और पूछा यहाँ पर आप लोगों से है, संघ राज्य की विशेषता नहीं है। ए लिखित संविधान, बी शक्तियों का विभाजन, सी इकहरी शासन व्यवस्था या फिर डी सर्वोच्च न्यायपालिका। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी इकहरी शासन व्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 17 नंबर, भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी संसद या फिर डी उपराष्ट्रपति। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन बी राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 18 पूछा आप लोगों से है, चिपको आंदोलन का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया? Option A Chandi Prasad Bhatt, B Sundarlal Bahuguna, C Mahendra Singh Tikait या फिर डी हेमनंद बहुगुणा। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी सुंदरलाल बहुगुणा। कोई भी हेमनंद बहुगुणा में नहीं लगाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 19, भारत में हुए 1977 के आम चुनाव में किस पार्टी को बहुमत मिला था? 1977 में पूछा है। ऑप्शन ए कांग्रेस पार्टी को, बी जनता पार्टी को, सी कम्युनिस्ट पार्टी को या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option B Bharatiya Janata party BJP को मिला था। बात समझ में आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 है यहाँ पर पूछा है भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी मंत्रिमंडल या फिर डी संसद। बिल्कुल सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 21, देश में निष्पक्ष चुनाव कराने की जिम्मेवारी किसके ऊपर है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री, सी चुनाव आयोग या फिर डी संसद। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी चुनाव आयोग। सभी काम राष्ट्रपति ही नहीं कर सकते, इसीलिए चुनाव का काम किसका है? चुनाव आयोग का है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 22, लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा तथा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए अरस्तु, बी अब्राहम लिंकन, सी रूसो या फिर डी ग्रीन। बिल्कुल सही आंसर कीजिए, ऑप्शन बी सभी का सही है, अब्राहम लिंकन। नेक्स्ट क्वेश्चन 23, भारत की आर्थिक व्यवस्था है? ऑप्शन ए समाजवादी, बी पूंजीवादी, सी मिश्रित या फिर डी इनमें से कोई नहीं। सभी का आंसर सही, ये क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, मिश्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 24 पूछा आप लोगों से, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए 15 मार्च 1950, बी 15 सितंबर 1950, सी 15 अक्टूबर 1951 या फिर डी इनमें से कोई नहीं। सभी का आंसर सही है, ऑप्शन ए 15 मार्च 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 25 पूछा आप लोगों से है, इनमें से कौन एक बीमारू राज्य नहीं है? Option A Bihar, B Madhya Pradesh, C Karnataka या फिर डी उड़ीसा। सभी का आंसर सही यहाँ पे option C Karnataka. Next question, question number 26, साख का अर्थ है? ऑप्शन ए विश्वास करना, बी ऋण लौटाने की क्षमता, सी विश्वास करना और ऋण लौटाने की क्षमता दोनों, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन सी दोनों। क्वेश्चन नंबर 27 पूछा आप लोगों से, निम्न में से कौन सा साख पत्र के अंतर्गत नहीं आता? Option A cheque, B bank draft, C हुंडी या फिर डी कागजी मुद्रा। तो बिल्कुल सही आंसर आप लोग बताइएगा, सभी का सही आ रहा है, ऑप्शन डी होगा कागजी मुद्रा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 28 नंबर, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? आरबीआई की स्थापना पूछा गया आप लोगों से। ऑप्शन ए 1934, बी 1935, सी 1948 या फिर डी 1951। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, 1934 नहीं होगा, 35 होगा। समझ में आ रहा है, 1935 में स्थापना हुआ था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 29, भारत की अधिकांश जनसंख्या अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में संलग्न है? ऑप्शन ए प्राथमिक अथवा कृषि क्षेत्र में, बी द्वितीयक अथवा उद्योग क्षेत्र में, सी तृतीयक अथवा सेवा क्षेत्र में, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए प्राथमिक अथवा कृषि क्षेत्र में, ज़्यादातर जनसंख्या कृषि क्षेत्र में लगी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे तीस नंबर, इनमें कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? Option A Ford Motors, B Samsung, C Coca Cola या फिर डी संतोष। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option D Santosh. Next question इक्यावन, सॉरी इकतीस, विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए सत्रह मार्च, बी पंद्रह मार्च, सी उन्नीस अप्रैल या फिर डी बाईस अप्रैल। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी पंद्रह मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बत्तीस, सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? ऑप्शन ए वैधानिक, बी गैरकानूनी, सी धार्मिक या फिर डी परंपरागत। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए वैधानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतीस, तैंतीस में पूछा यहाँ पर ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत क्या है? ऑप्शन ए प्राकृतिक गैस, बी सूर्य किरण, सी कोयला या फिर डी जल। बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन बी सूर्य किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण है? ऑप्शन ए वनोन्मूलन, बी गहन खेती, सी अधिक पशुचारण या फिर डी अधिक सिंचाई। तो भूमि निम्नीकरण किससे होता है? बिल्कुल सही आंसर आप लोग का अधिक सिंचाई से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पैंतीस, भारत में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन सा है? ऑप्शन ए कोयला, बी पेट्रोलियम, सी प्राकृतिक गैस या फिर डी जल विद्युत। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन ए कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारत के राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कितने प्रतिशत भूभाग पर वन का रहना आवश्यक है? ऑप्शन ए बीस प्रतिशत, बी बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत, सी तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत या फिर डी चालीस प्रतिशत। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस, और पूछा आप लोगों से है ये, पूछा है एल्यूमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? Option A manganese, B tin, C लोहा या फिर डी बॉक्साइट। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन डी बॉक्साइट। इस तरह के क्वेश्चन आप लोग साइंस में भी किए हैं। क्वेश्चन यहाँ पे अड़तीस नंबर है, निम्नलिखित में किस फसल की खेती रोपण कृषि के अंतर्गत की जाती है? ए धान, बी गेहूं, सी कपास या फिर डी चाय। बिल्कुल सही आंसर कीजिए, ऑप्शन डी होगा सही, चाय न कि धान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, पूछा आप लोगों से झूम खेती भारत के किस भाग में की जाती है? ऑप्शन ए उत्तरी भाग में, बी दक्षिणी भाग में, सी पूर्वोत्तर भाग में या फिर डी पश्चिमी भाग में। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, पूर्वोत्तर भाग में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन चलने से पहले हम आपको बता दें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और लास्ट में शेयर कीजिएगा। तो अगला क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस, ये रहा क्वेश्चन 40। पूछा आप लोगों से, वायुमंडल निर्माण के प्रथम कारखाना भारत के किस शहर में लगाया गया था? Option A New Delhi, B Chennai, C Hyderabad या फिर डी बेंगलुरु। देखिए यहाँ पर वायु निर्माण पूछा है, वायुयान निर्माण पूछा है, मतलब हेलीकॉप्टर, हवाई जहाज, इस सब के बारे में पूछा है। बताइएगा सही आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer, Bengaluru. Next question 41, Jamshedpur किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन। ऑप्शन ए चीनी, बी सीमेंट, सी लौह इस्पात या फिर डी सूती वस्त्र। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का लौह इस्पात, टिस्को है यहाँ पर, टिस्को टायरन आयरन स्टील कंपनी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 और पूछा गया यहाँ पर आप लोगों से पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? एक मुख्यालय आप लोगों से पूछ ही लिया जाएगा। ठीक है, तो देखते रहिए। ऑप्शन यहाँ पर Mumbai central, B Chennai, C Gorakhpur या फिर डी हाजीपुर। तो बिल्कुल सही आंसर बताइएगा क्या होगा? सभी का सही है यहाँ पे डी हाजीपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 43, किस पक्षी को बिहार का राजकीय पक्षी घोषित किया गया है? ऑप्शन ए कोयल, बी चील, सी कौवा या फिर डी गोरैया। सभी का आंसर सही, ऑप्शन डी गोरैया। नेक्स्ट क्वेश्चन 44 पूछा आप लोगों से है, पटना हवाई अड्डा का नाम क्या है? ऑप्शन ए जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यानी कि पत्तन, बी पटना हवाई अड्डा, सी राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या फिर डी बिहार हवाई अड्डा। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 45 पूछा आप लोगों से, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, भूपटल के नीचे वह स्थान जहां भूकंप का जन्म होता है क्या कहलाता है? बिल्कुल सही आंसर कीजिए। ऑप्शन ए भूकंप केंद्र, बी अधिकेंद्र, सी अनुकेंद्र या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर सभी का क्या हो जाएगा? देखिए वह स्थान क्या कहलाता है? अधिकेंद्र कहलाता है। ऑप्शन बी एकदम सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पूछा है बाढ़ के समय हमें निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना चाहिए? ऑप्शन ए ऊंची भूमि वाले स्थान पर, बी गांव के बाहर, सी जहां है उसी स्थान पर रहना या फिर डी खेतों में। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए ऊंची भूमि वाले स्थान पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 और पूछा गया आप लोगों से क्वेश्चन ये, बताइए निम्न में से कौन मानव जनित आपदा है? ऑप्शन ए सांप्रदायिक दंगे, बी आतंकवाद, सी महामारी या फिर डी इनमें से सभी। तो इनमें से सभी बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी सभी का सही आ रहा है। और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का पूछा गया आप लोगों से 48 नंबर में है कि 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था? ऑप्शन ए पश्चिम एशिया, बी प्रशांत महासागर, सी अटलांटिक महासागर या फिर डी बंगाल की खाड़ी। बिल्कुल सही आंसर सभी का ऑप्शन डी बंगाल की खाड़ी। ठीक है, और जैसा कि आप लोग को बताया गया है लास्ट में क्वेश्चन जिसका जवाब आप लोग को देना है, तो ये रहा वो क्वेश्चन।
क्वेश्चन है, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है? Option A Assam, B Rajasthan, C Bihar और डी तमिलनाडु। जिनको भी इसका आंसर सही सही पता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर जरूर दें। और यदि सेशन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा यदि आप चैनल पर नए हैं तो। Thanks for all watching Omega study. Bye bye, take care. आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो।